आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस Hindi CourseB की पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो से रविंद्रनाथ ठाकुर जी द्वारा रचित कविता आत्मत्राण का सार और उसके मुख्य बिंदु। और इस कविता का सार और मुख्य बिंदु पढ़ने से पहले आइए ये जान लेते हैं कि आत्मत्राण कविता की रचना मूलतः बंगला भाषा में रविंद्रनाथ ठाकुर जी द्वारा की गई थी और Hindi में इसका अनुवाद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किया है। आप यह बात ध्यान रखेंगे कि अगर MCQ में यह आता है कि आत्मत्राण कविता की रचना किस भाषा में की गई थी तो आप बंगला भाषा में लिखेंगे और इसके रचयिता, मूल कविता के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ ठाकुर जी। और अगर प्रश्न आता है कि Hindi में इसका अनुवाद किसने किया है तो आप लिखेंगे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। इस कविता के नोट्स आप मेरी पुस्तक समाधान से प्राप्त कर सकते हैं और मेरी Website www.madhukalash.in पर भी इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं कविता का सार और उसके मुख्य बिंदु। यह प्रार्थना गीत अन्य प्रार्थना गीतों से भिन्न है क्योंकि अन्य गीतों में ईश्वर से दुख दर्द कष्टों को दूर करने और सुख शांति की कामना की प्रार्थना की जाती है। आप सभी के घरों में आरती होती होगी, ओम जय जगदीश हरे सभी को आती है। अगर आप ध्यान दें तो इस आरती में हम ईश्वर से अपने दुख दर्द और कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करते हैं, सुख शांति की प्रार्थना करते हैं। और इसी प्रकार जितने भी प्रार्थना गीत हैं, जितनी भी आरती हम भगवान के समक्ष प्रस्तुत करते हैं, उन सभी में हम सुख शांति की प्रार्थना करते हैं। लेकिन यह प्रार्थना गीत जो आत्मत्राण गीत लिखा गया है उसमें कवि ऐसा नहीं करता। यह प्रार्थना गीत अन्य प्रार्थना गीतों से अलग है। जन सामान्य प्रार्थना गीतों में अपने संकट, कष्ट, मुसीबत आदि को दूर करने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता है, लेकिन कवि ने इनसे अलग अपनी प्रार्थना में ईश्वर से साहस, बल, पौरुष मांगा है ताकि वह स्वयं अपने बल पर दुखों का सामना कर सके और उन पर विजय पा सके। कवि ईश्वर से नहीं कहता कि वह उसके दुख दर्द दूर करे, उसकी मुसीबतों को समाप्त करे। कवि ईश्वर से बल, पौरुष और साहस मांगता है ताकि वह अपने बल पर स्वयं अपने दुखों को दूर कर सके। इस गीत में ईश्वर से दुख दर्द और कष्टों को दूर करने के लिए नहीं, बल्कि उन दुख दर्द और कष्टों को सहने की और झेलने की शक्ति देने के लिए कहा है। कवि सुख में भी प्रभु को ना भूलने तथा उन पर सदैव विश्वास बनाए रखने की प्रार्थना करता है। इससे कवि की प्रार्थना में दैन्य भाव न होकर विनय भाव है, जिससे यह प्रार्थना गीत अन्य प्रार्थना गीतों से अलग लगता है।
विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं। विद्यार्थी ध्यान दें कि इस कविता की यह पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है और अक्सर इस पंक्ति से संबंधित प्रश्न परीक्षा में आ जाता है। कवि इस पंक्ति के द्वारा कहना चाहता है कि मेरे जीवन में जो दुख और कष्ट आने वाले हैं, आप उनसे मुझे मत बचाओ। मैं ये नहीं कहता कि मुझ पर कोई विपदा या दुख ना आए, मैं केवल इतना चाहता हूँ कि मैं स्वयं अपने आत्मबल के सहारे साहसपूर्वक उन विपदाओं और कष्टों का सामना कर पाऊँ। इन दुखों से घबराकर हार न मान बैठूं। मैं साहसपूर्वक इनसे संघर्ष करना चाहता हूँ। कवि ईश्वर से अपने दुखों को दूर करने के लिए नहीं कहता, उससे धन संपत्ति नहीं मांगता। कवि सिर्फ साहस मांगता है, एक ऐसा साहस जिससे वह अपनी विपदाओं का सामना स्वयं कर पाए। कवि अपने आराध्य करुणामय ईश्वर से प्रार्थना कर रहा है कि हे प्रभु, तुम भले ही मुझे दुख से मत उबारो, मेरे कष्ट दूर मत करो, परंतु उन दुखों कष्टों को सहने की शक्ति प्रदान कीजिए। कवि नहीं चाहता कि ईश्वर उसके दुखों को हरे या कोई भी उसकी सहायता करे। कवि केवल आत्मबल और पुरुषार्थ मांग रहा है। कवि प्रार्थना कर रहा है कि दुख हो या खुशी, वह ईश्वर को कभी न भूले और उसके मन में कभी ईश्वर के प्रति संदेह ना हो। होता क्या है कि अगर हमें दुख होता है, हम किसी दुख, संकट, मुसीबत में होते हैं, तो हम ईश्वर को याद करते हैं कि हे ईश्वर, हमारे दुखों को दूर कर दो, हमारे संकट को दूर कर दो। लेकिन अगर हम सुखी होते हैं तो हम ईश्वर को भूल जाते हैं और दुखी होने पर हम ईश्वर पर संदेह करते हैं। ईश्वर को ही कहते हैं कि हे ईश्वर, तुमने मेरे साथ क्या कर दिया, तुम मेरे दुखों को दूर कर सकते थे, लेकिन तुमने मुझे इतने सारे दुख दे दिए, मुझे ही दुख क्यों दिए हैं। तो हम ईश्वर पर संदेह करते हैं। लेकिन कवि ईश्वर पर संदेह भी नहीं करना चाहता। वह कहता है कि वह दुख में हो या खुशी में हो, वह ईश्वर को कभी भी ना भूले, हमेशा ईश्वर को याद करता रहे और ईश्वर पर कभी भी संदेह ना करे। कवि सहायक के न मिलने पर प्रार्थना करता है कि उसके पुरुषार्थ में कोई कमी ना आए। मानव जीवन में सुख दुख आते रहते हैं। सुख के पल मनुष्य आसानी से बिता देता है, परंतु दुख में ईश्वर का स्मरण करते हुए सहायता मांगता है। कवि जीवन की दुख रूपी रात्रि में कोई सहायक न मिलने पर भी ईश्वर के प्रति संदेह नहीं करना चाहता। वह प्रभु से प्रार्थना करता है कि दुख की घड़ी में उसका बल पौरुष बना रहे, जिससे वह दुखों से संघर्ष करते हुए उन पर विजय प्राप्त कर सके। कवि ईश्वर से केवल साहस और बल पौरुष मांगता है ताकि वह अपने दुखों पर विजय प्राप्त कर सके, अपने दुखों को स्वयं दूर कर सके। और वह दुख के समय में भी ईश्वर को याद रख करना चाहता है, ईश्वर को याद रखना चाहता है, ईश्वर पर कोई संदेह नहीं करना चाहता। अंत में कवि अनुनय करता है कि चाहे सब लोग उसे धोखा दे जाएं, उसके बुरे समय में कोई उसका साथ ना दे और दुख दर्द उसे घेर लें, फिर भी उसका विश्वास ईश्वर पर कभी कम न हो। ईश्वर के प्रति उसकी आस्था कभी कम नहीं होगी। वह दुख के समय में भी ईश्वर पर अपनी आस्था बनाए रखना चाहता है। वह किसी भी स्थिति में ना अपने प्रभु पर विश्वास कम होने देना चाहता है और ना ही उनकी शक्तियों के प्रति शंकाग्रस्त होना चाहता है। वह हर परिस्थिति में ईश्वर पर विश्वास करना चाहता है और हर परिस्थिति का सामना करने के लिए ईश्वर से केवल साहस और बल पौरुष ही माँगता है। आत्मत्राण शीर्षक पूर्णतः सार्थक है। विद्यार्थी ध्यान दें कि किसी भी कविता की सार्थकता से संबंधित प्रश्न परीक्षा में ज़रूर आता है, तो आत्मत्राण कविता की सार्थकता को ध्यानपूर्वक पढ़ें, समझें। आत्मत्राण, आत्म अर्थात स्वयं या खुद, त्राण का अर्थ है रक्षा करना। आत्मत्राण अर्थात स्वयं अपनी रक्षा करना। जैसा कि कविता के शीर्षक से ही पता चलता है कि कवि अपनी रक्षा स्वयं करना चाहता है, वह ईश्वर से रक्षा करने के लिए नहीं कहता, वह केवल साहस मांग रहा है ईश्वर से। कवि दुखों और मुसीबतों से बचने या उन्हें दूर करने के लिए ईश्वर से प्रार्थना नहीं करता, न ही इस कार्य के लिए उन्हें याद करता है। वह प्रभु से आत्मबल, साहस, पौरुष माँगता है, जिनकी सहायता से वह स्वयं दुख और मुसीबतों का सामना कर सके। कवि ईश्वर से यह प्रार्थना नहीं कर रहा है कि उसे दुख ना मिले, बल्कि वह मिले हुए दुखों को सहने और झेलने की शक्ति ईश्वर से मांग रहा है। यह शीर्षक अपनी रक्षा खुद करने का भाव समेटे हुए है, इसलिए यह शीर्षक पूरी तरह से सार्थक है, क्योंकि पूरी कविता में कवि ईश्वर से अपनी रक्षा करने के लिए नहीं कहता, वह ईश्वर से केवल बल, पौरुष और साहस मांग रहा है ताकि वह अपनी रक्षा स्वयं कर सके। और आत्मत्राण का अर्थ ही है अपनी रक्षा स्वयं करना।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।